दोस्तों, बैंकिंग के इंटरव्यूज में कई बार स्ट्रेसफुल सिचुएशन में आपका रिएक्शन टेस्ट करने के लिए कुछ पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिनमें से कि एक ये सवाल है कि if you are an engineer, maths graduate, physics graduate, arts, BSc, literature, etcetera etcetera, tell me why banking as a career. आप बैंकिंग को करियर क्यों बनाना चाहते हैं अगर आप एक इंजीनियर हैं या फिजिक्स ग्रेजुएट हैं तो। तो इसको आपको जो आंसर है बहुत ही संतुलित तरीके से, बहुत सिस्टमेटिक तरीके से इसका आंसर आपको देना चाहिए। आप कोई भी रैंडम आंसर अगर देंगे तो वो आपके लिए नेगेटिव पॉइंट्स जो है वहां पर स्कोर कराएगा, है ना। तो इसीलिए इसके आपको देखो दो तीन पॉइंट्स आंसर देते समय याद रखने हैं। पहला पॉइंट ये है कि जब आप लेट सपोज आपसे किसी ने पूछा कि इंजीनियर इंजीनियर होकर आप जो है बैंकिंग को करियर क्यों चुनना चाहते हो, तो आप ये जवाब दे सकते हैं कि देखो many IT companies nowadays recruit freshers at very low salary which sometimes might not be sufficient for survival in a metro city, है ना। Also that job may not be directly related to my engineering stream, so there are fair chances of me suffering financially as well as mentally, है ना। कि कई बार IT companies आपको जॉब तो देती हैं, लेकिन आपने इंजीनियरिंग करी है किसी एक स्ट्रीम में और वो आपसे काम करा रही हैं कुछ और, है ना। तो वहां पर भी आप वो काम नहीं कर रहे हो जो आपने इंजीनियरिंग में सीखा है, राइट। तो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है। दूसरा पॉइंट ये है कि I was an average student during engineering, है ना। अगर आप एक एवरेज स्टूडेंट हो तो आप ऐसा बोल सकते हो, being from non IIT college it is pretty hard to get into a good company. There are some companies which provide jobs to fresher, but they ask you to work for BPO division and then after a year or two you may apply for internal positions in any other division. तो स्टार्टिंग जो होती है कई सारी IT companies में इस तरीके से होती है कि शुरुआत में वो कहेंगे कि आप नाइट शिफ्ट कर लो या बीपीओ का बीपीओ वाले डिवीजन में काम कर लो। वन और टू ईयर के बाद आपकी परफॉर्मेंस देखने के बाद आपको कुछ अच्छा जो है ऑफर दे दिया जाएगा, है ना। तो ये एक दूसरी प्रॉब्लम है। तीसरा, no other sector can beat the certainty, stability of banking sector. Right from conducting exam to allocation, everything here is so transparent and fair. So I see myself having long term stability and satisfaction in banking sector. तो आपको एग्जामिनर जो भी इंटरव्यूअर है उसको अपना इंक्लिनेशन दिखाना है बैंकिंग जॉब की तरफ, है ना। आपको ये दिखाना है कि आप वाकई में उस जॉब को करने में इंटरेस्टेड हो, है ना। तो आपको थोड़ी सी उसकी तारीफ भी करनी पड़ेगी कि बैंकिंग में किस तरीके से टाइम पर वैकेंसी आती है, टाइम पर एग्जाम कंडक्ट होते हैं, कभी भी रिजल्ट डिले नहीं होते, है ना। तो सारी चीजें जो है बहुत ही ज्यादा सिस्टमेटिक तरीके से चलती हैं। इसीलिए मैं अपने आप को स्टेबल करियर में लेकर जा रहा हूं और बैंकिंग में मैं स्टेबिलिटी और सेटिस्फेक्शन देखता हूं और इसीलिए मैंने इंजीनियर होकर भी बैंकिंग के लिए अप्लाई किया, राइट। तो ये कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं इस क्वेश्चन का आंसर करते समय, है ना। तो थोड़ा सा आप प्रिपेयर होकर जाइए। और ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं जो कई बार प्री डिफाइंड होते हैं, कुछ नए क्वेश्चंस होते हैं, कुछ आपके बैंकिंग अवेयरनेस से लेटेस्ट जो करंट अफेयर्स हैं उससे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो हर चीज की अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो IBPS Personalised interview batch आप ज्वाइन कर सकते हो और ये इसमें आपको बहुत सारे पैनलिस्ट ऐसे मिलेंगे जो खुद एक्स जीएम रह चुके हैं आईबीपीएस के and so many other experts are there. हमारी जीए वाली टीम भी यहाँ पर है, ठीक है। तो इसमें दो one on one mock interview आपको मिलेंगे, दो इंटरव्यू, ठीक है, एक ऑनलाइन एक ऑफलाइन। लाइव क्लासेस आपको मिलेंगी, सारे मतलब जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस हैं जो इंटरव्यू में पूछे जा सकते हैं, बैंकिंग से रिलेटेड जितने क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, उसके लिए आपको live classes plus video lectures मिलेंगे। Guidance by working bank POs है ना, उनकी आपको गाइडेंस मिलेगी, स्पेशल सेशंस मिलेंगे, है ना। तो सारी चीजें इसमें आपको मिलेंगी। तो इसके लिए, और ये बहुत ही ज्यादा मतलब सक्सेसफुल बैच है oliveboard का, जहां पर स्टूडेंट्स आते हैं, एनरोल करते हैं और कंप्लीट सिलेक्शन वो लेते हैं, है ना। कई सारे स्टूडेंट्स आपको ऐसे मिल जाएंगे, सैकड़ों स्टूडेंट्स इस बैच से जो है सेलेक्ट होते रहते हैं। तो ये जो आईबीपीएस के लिए स्टार्ट हो रहा है बैच, और इसमें आप एनरोल कर सकते हो oliveboard APP पर जाकर या वेबसाइट पर जाकर। और अगर आप इसमें MAXIMUM Discount चाहते हो तो डिस्काउंट के लिए आप कूपन कोड इस्तेमाल कर सकते हैं SUMIT Sumit, ठीक है। तो होपफुली ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। Thank you so much.